हलो बच्चो आप लोग को फिट से मेरी यूटूब चैनल पिटेस्टिनेस्टि क्लासेस पर स्वागा था बच्चो तो जैसा कि हम लोग पिछले वीडियो में हम लोग देख पाये थे कि कैसे हम लोग प्रिप्रेशन आफ अल्कोहल कर पाएंगे बच्चो प्रिप्रेशन तो आज के जो वीडियो है जो हमारा लेक्चर 3 है लेक्चर 3 जिसमें आज हम पढ़ाएंगे प्रिप्रेशन आफ फिनॉल और साथ में पढ़ाएंगे फिसकल प्रपटिज आफ अल्कोहल भी बच्चो साथ में ही इसी वीडियो में मैं उसा कम्लीट कर दूंगा ठीक है तो आज हम लोग कुछ दूसरे नेक्स्ट वीडियो में हम लोग केमकल लेक्शन आफ अलकोहल और फिनॉल भी बढ़ेंगे बच्चो तो आज हम लोग स्टार्ट करते हैं प्रिप्रेशन आफ फिनॉल ठीक है बच्चो तो यह हम पाले देख लो या फिनॉल को डिरेक्टली कहा से बना सकते हम लोग तो उसका हम कुछ यहां पर लिष्ट दियें बच्चो जो कि आप रिविजन करते समय इसको जरू ही पार देखेंगे ताकि आपको यह तुरंद रिकॉल हो जाए कि क्या कहा कहा से आप फिनॉल तुरंद बना सकते हैं तो सबसे पहले हैं बच्चो फ्र बेंजाने इसे ऊंपला जो फराम अनली कि उट आप होगा कि लिए मसे इसमीय इस नाम में लोग उस्पिनायल कम पार घंजयद ऑंचैंच में यह सब कुछ इंपोर्टेंट है जहां से आप डाइकली आप फिनौर बना सकते बच्चो तो हम बारे बारे सब सब के बारे बारे बात कर लिए स्टार्ट करें लूप ठेके बच्चो तो बने हम लोग स्टार्ट करें हो फ्रॉम क्लोरो बेंजीन फॉस्ट में देखिए फ्रॉम क्लोरो बेंजीन उस प्रोसेस का नाम क्या था बच्चो यहां पर डॉस प्रोसेस उस प्रोसेस प्रोसेस का नाम था दॉस प्रोसेस उसमें शिर्य आपको रेक्शन बता थे बच्चो कि इस इंधीस एक्षण है इंधीस एक्षण हॉस्टिवेदीन और ब्रों गलीन और ब्रों Sum इसमें आप ख्लोरो बेंजीन लेगा है बच्छो ख्लोरो बेंजीन रिएक्स बीट फास्ट न वेंच सोडियम हीड्रोसाइड अधर टेंपरेचर इसको अगर हम देखेंगे बच्छो आपर तो यहां पर बन जाएगा ओ मैसे प्लस देदें तो यहां से क्या हो जाएगा अधर जाएगा अधर फिनॉल यह फिनॉल होगे बच्छो आप इसको एक स्टेप में नी खा सकते हैं यह एक ही स्टेप का काम हुआ है अगर यहां पर जो इस प्लस है इस फरस्ट में इनर्ज डाले थे सेकेंड में आप इस प्लस डाल देंगे तो आप यह लिख नहीं कर सकता नहीं पड़ेगा इसका ना ब्रुबेंजिन से सिर्फे फिनॉल बना बना बच्छो ठीक है यह पाला मेथड इसी तरक्के था तो हम लोग आगे लेखते हैं लोग जब हम फिनॉल बना देते बच्छो एक बाद याद है आपको कि जब फिनॉल बना इस प्रोसेस यूज कर रहे था हम लोग वहां बताय जाएगा और वह ज्यादा फास्ट रेक्शन कर पाएगा तो इस पर ध्यान लीजेगा बच्छो और्थो पारा पर नाइक्टो कुद जुड़ेगा तो रेट ऑफ रेक्शन जो डॉस प्रोसेस का हो जाएगा बढ़ जाएगा और यह पिछले क्लास से बच्छो तो हम एक ब लोग तो फिट सेगंड में हम रोग क्या देखने वाले हैं फ्रॉम बेंजीन डाइजोगियम साड कैसे हम लोग बच्छो फ्रॉम बेंजीन डाइजोगियम साड से फिनॉर बना पाएगे एक वाड़ दिरह देखिए आपसका अस्तेपवन बच्छो हमसे यह बता दे कि बनता कैसे है एक लिर्पन नाम था टाय जो टाइजेशन डेक्षन उसी स्थेक्षा में हम लोग बेंजीन डाइजीन डाइजीन डाइजेशन डाइज बनाया थे फिर कैसे फिनॉर बना पाएगे उसको ज़्र देख लेए पहले कि आई यह नहीं कि आई पर समझ लें एनलीन नाम था वहां पर एनलीन पर इनेश्टर गुरूप हो जाएगा इसका नाम क्या हो जाएगा अगर वह एनलीन जो है एनने टू प्लस स्टी एल जी रो टू फाट देटी सरसेश तेंपरेचर यूज करें ही हम लोग तो यह हां पर हो जाएगा वेंगी डाउ डाजोनियम और साल्ट बन जाएगा वेंगी ब्रिंडीन लिंडीन लुट शॉसरी सुटियाएगा यहां पर यहां पर जो पायगून है इस तरह से जाहिएगा इसता जाएगा तो इस रेजुरेस के वजह से ये ये जार्व अस्ते के विए करा ला का इसी नर्फर होता है तो ये एंदिनarchy के बींदीर है भीटर नहीं अटम हों अगर लोग सिर्स्ट वाटर दौन हम लोग को हुआ हान में ऑफ फाटर कर दें अह होगा की इसमें मीन टूपलस आप ऑफ हट जाए गा वेजल ऑ से कइल ऑफ से पना बपाई है आय समत अनुसर माद मलश्य यह दुसरा प्रोसेस ऑगा इस उपर वाले का नाम है डाइटाइशन इसे एनरीन से बन पाया बच्छो और फिर हम लोग होट वाटर अलता होजे इसमें तो फिर नौल बन जाएगा चीक है तीसरा टेक्षन है बच्छो आपको प्रॉम बेंजीन सल्फोनिक इसे बना पाएंगे बच्छो अब इसको भी दो स्टिप पर दिखाएंगे पले यह बताएं आपको कि सल्फोनिक इसे बनता है जब बना देंगे तब वहां से फिलों कैसे बनाएंगे वह आपको दिखाएंगे बच्छो याँआपकर किसफे पर स्टिप वन एक क्रोसेस का नाम था संसे हम दिग दाधा है प्रिषयन नाइट्रेशन आंट्रेशन श्लफोनिक एम धुश्व नँन संफ्रिडलियों इसे उसी में एक सल्फपोनेशन यूज़ करने जा रहे हम लोग पर एक बेंजीन है तो बेंजीन में क्या हो जाएगा या आप कौन इस्टोफोर यूज़ कर ले यहां पर देख लें यहां से निकला है वह यहां पर जूड़ जाएगा ऑक्सिजन के साथ तो यह बन जाएगा बेंजीन सल्फोनिक एसिट और इसी बन्जीन सल्फोनिक एसिट में फॉर्स्ट में एनवेश करते हम लोग और सेगड में क्या करते है पच्छों एच प्लस एच डिफिकेशन करते हम लोग तो यहां पर क्या हम पाएगा अजयें कि एच जयेगा और इससे बन जाएगा प्राम बेंजीन सल्फोनिक एसिट से अब प्रॉम मैंनेशियम अफिनाइल मैंनेशियम को राइड तो दिनाइड इजन भोते बच्छों को फिनाइल मैंनेशियम को राइड जो बता है अधिनाइल मैंनेशियम को राइड जो गया और उसमें हम लोग कर दें इस्ट्रू कर दें हम लोग बता है बच्छों इछली वीडियो में यहां कैसे जो है दिनाइड डिजन से अर्पोहल बना पाई नहीं वह अनलेगी टूरी कि ठीडिगी टार्प का तो हम लोग उसमें देखे थे हाफ मोर टूल यह थे तो वह अक्सिजन बीच में आ गया था और उसके बाद हम लोग इसको पाने डाले तो फिनाओं बन गया तो यहां पर रफच्छों क्या बन जाए यह फिनाओं इस तरह से फ हण बन आफ यह चांब को एचाइए हीट होगा को एचाइए हीट एसे हो बाएगा कि कि विनजिन फिना सोल का मतुत अ क्यों पर बेंजिंपर ऑशें सब्रह निकीन हो जब हैज़से सियरेक्शन हों एक मौल के साथ कि एक मौल के साथ तो हम आपको बताते बाच्चों यह इ एक इथर पर रेक्शन कर पाता है और क्या-क्या प्रोड़क्ट बना पाता है तो बहुत सारा वहां पर कॉंसेप्ट है जो हम आपको बताएं वहां पर इथर वाले कंडिशन में और गॉल जब खत्फ हो जागा तो इथर यह स्टार्ट करेंगे तो उसमें आपको बताएं और जो फिनान का पाई बन है उसके बीच में क्या होने लगेगा रेजिनेंस इस रेजिनेंस के वज़े से यह बन पूट नहीं पाएगा तो यह बन पूटेगा तो वह के नीचे एच रख लिए और हांसे बन प्रेक्ट कर दिए ऐसका जो निकलियो फाइल है बच्चो तो आई माइनस है ठीक है यह मैनिस इसके साथ जोड़ा है तो क्या बन गया बेंजीन पर वेच है और प्लस यह स्थी आई देखी इस ताल से फिनॉल फिट से बन गया तो दो दो मेठ़द एक पिनार पेनिसम कॉलाइट से भी देख लिए और साथ में इनिशोल से भी देख लि सिस्के बच्छा बलू फ्रॉं क्यूमीन यह बहुत इंपॉर्टेट बच्छा बलू को लिए ये इंस्याटी पेकी कॉस्न है क्यूमीन से कैसे बनाते है फिनॉल आप एक्सरसाइज में जाएंगे तो बदा चिलाएगा आप लोगों क्यूमीन से फिनॉल कैसे बनाएगी विजन रहता ओस पोटू फर्स्ट में और सेकेंड में आपको होगा एच पिलस नेम ऑफ रेक्शन जो हो जाएगा इस रेक्शन का जो नाम है जनरल नेम है उसका नाम है क्या होगे बच्चो क्या होगे बच्चो क्यों क्यों एक रखेक्षण रेर्जमें भाए सकता नाम एक सभी अलएक्षण को जो समझएं आप गैदे को क्यों कि वैंद आपका ऐसे पर पूलते हम लो इसका नाम क्या हो गया था इसी पर परंडा बेंगिंगर क्या करें आइसो पर्पाइब बेंगर पर्प्र,शीलिक्शन तरवाएंकि यह फ़र्स्ट एलेक्शन ओटू से हुआ है यह उतों क्या करेगा एक carbon hydrogen की बीच में जाएगा और peroxy oxygen बनाएगा इस तरह से देख बच्चा आपको इसका नाम क्या हो गया क्यों में हाइड्रो पिर ऑक्साइड विद्पी यह दोनों और peroxy oxygen है कौन सो oxygen है पिर ऑक्सी ऑक्सीजन ठीक है आप इसमें क्या करेंगा बच्चों को एक वरस डाल देगा जैसे आप एसीड का ड्रॉप डालिएगा कुछ सल्फिरीक एसीड का मातरा डालिएगा वस्कंद्र इसमें रियरेज्मेंट हो जाएगा का मतलब क्या मतलता बच्चों कि वी दिंग का मोल्यक्यूल कुछ मॉलेक्ः या पर लेटम अपने जगा सोठ इस बन्स जैसे का लेंगे आप इसके पास जाएगा और इसका वाला जो बांड है यह टूट करके हम पर चला जाएगा यह बांड बन गया तो क्या बन किया देखो आप यह बेंगीन के साथ हो गया कि रखें किया हो गया छीएश्च लीघंड जिंट आप यह टों सब्सक्राइब बनता है और यह जाल कि यह लिए वाइप रॉडॉक्त है ज्याक कर दो कि मेरा क्या हो पच्छो जीनोर इंडस्ट्री में इसी तरह से बना जाता कॉमर्सल हम इभी एले पतरह का यहां पर देखें क्यूमिन पर हीड्रोक्साइड हुआ है और इस तरह से बना सकते हैं तो इस तरह को यह देखें लोग आप लोग याद रखिएगा इक सेवन देखें को बचा बलू फ्रॉम हीड्रैसी साफ इस्टर और अभी हाद करें को बचा बलू फ्रॉम एस्टिक हाड़ोसिस ऑफ इस्टर इस्टर में क्या है यहां पर ऐसा करती इस्टर हो इसका नाम हुजाएगा फिनाइल इसमें हम लोग क्या करेंगे बच्चो एस्टू पर साथ एक्सेस होता है इसी रेक्षन का नाम जो होता है इस ही जो करता से फॉर्स्ट ऑडर एक्षन क्या है बच्चो यहतो चैमकल काइंडिक्स में जाकर क्या आपको जाता समझिन आएगा रहां पढ़ाएंगे आपको फॉर्स्टबर एक्षन जहां प्रेश्ट और एक्षो क्या है एक्षेस एमांट में सिर्थ रेटफ रेक्षन इसी के इस्टर के आप विटिपेंट करेंगे बच्छो इसलिए इसका नाप हो के सीटो फर्स्ट और एक्षिन तो रेक्षिन क्या होता है तो वाटर का एश रख लो और यहां पर इसका वह इसका वह खर लो तो यह बॉण पुटे गा नहीं यह बॉण पोना आप पर चलते य इसी के साथ में आप लोग अप्र प्रपड़ी जाब अल्कोहल की कर ले बच्छो वह भी इजी है तो रहां समय जाएगा आपको इस लेक्टर में भी दोनों हो जाएगा तो देख लीजे बच्छो आप लोग इसको उतार लें आप लोग नोट्स बनाएंगे जरूर आप ल पार्टी जाब अल्कोहल यहां पर समलों दो बात करेंगे बच्छों आपर एक तो बॉइल कॉइंट को बारें बाद करेंगे इसकार दोनों को देखिए हैं अपर कि एक अल्कोहल दूसरे अल्कोहल के साथ कैसे जुड़ा हुआ है जरा पहले उसको जरा समझ ले आपको एक अल्कोहल और इस तरह से दिखाएं आपको आरो एक बुब देखें आरो एक फिर को है सिस्तर से दिखें बच्चों कि हम आल्कोहल बात पर यहां हो जाका प्लस हो जाका मैंदस प्लस मैंस और इसके बीछ में एक बांड बन रहा है इसका नाम क्या है बच्चों इंटर्म ऑनिकुलर सब्सक्राइब करने में आपको बहुत ज्यादा इनर्जी रिक्वाइड होगा तो इसका वोल्म पाइंट क्या हो जाएगा बढ़ जाएगा ठीक है और हम अगर डिफिनेशन से बाद करें बच्चो अगर यह स्ट्रॉंग बॉंड है बच्चो तो आपको ज्यादा टेंपरिचर देना पड़ेगा ताकि इसका जो अल्खोहर का जो फेपर बने वह फेपर वन एट्मस्फर के बराबर होता है ठीक है तो कि आपको ज्यादा स्ट परफेशर ठीक है बच्चो तो यह हम इसी से बता दें आपको ज्यादा स्ट्रोंग बॉंड ज्यादा बॉनिंग पाइंट तो ज्यादा इनर्जी रिक्वाइड होगा तो बॉनिंग पादों पर डिपेंड करता है सबसे पहले तो मॉल्कुलर मास दूसरा होता है एच बॉ बॉल्कुलर मास बढ़ेगा बच्चो तो बॉलिंग पाइंट बढ़ेगा इतना जादा है इसका इसका इस त्री वेज़ इस टू ओएच श्टी श्टू ओएच श्टी श्टू श्टू ओएच अबार बाली से क्या कर रहे हैं रचोंगो एक वार कार्वन के संत्य वहाद दिखाएच जले जा रहे है है ना इस तरह से हमारा इसका जो बॉलिंग पाइंट बढ़ेगा बढ़ेगा इसके वेज़े से वालिंग पाइंट बढ़ेगा बढ़ता है तो फोर्स अट्रेक्शन भी यादा लगता है और प्यूस्टन देखते हैं बच्चोंगो जैसे स्कीश्टी वेज़ इसके नाम इथिलीन ग्लाइक बढ़ेगा बच्चोंगो इस तरह से यहां अगर इसका बॉलिंग पूछा जाएगा तो बच्चोंगों दुसरे अंकोरों के साथ हाइडिजन बढ़निंग लगाता है बच्चोंगों जैसे कि हम पहले दिखा आए आप लोगों इसमें देख ग्रूप है तो और जाना हाइडिजन बॉलिंग के लगने की संहभना यहां पर इसके मेजे से इसका बॉलिंग पड़्न कहा हो जाएगा और हम यहां पर नोट करके बदा आदे पर च्चोंगों को बारे मेनी एक फोर्ड क्बंचरा इसुमेरिक अल्वूग अगल और आइसोमेरीक अल्कोहल, जिसमें मॉल्कु फार्मॉला तो सेम हो, लेकिन अस्ट्रक्चर अलग लग हो बच्चो, तो आइसोमेरीक अल्कोहल में क्या होता है, यह जैसे से ब्रांची होता है, तो ब्रांचींग आप कारगन इन पैरेंट चलना अगर बढ़ता जाएगा, ब मेल बंकी इन अंक्रीज बन ऌंचींर ऑस कारगन इन थी ब्जिन इन फंटि पैरेंट चेन व गाहर के इन टीडिये, सेल्ट अविजिए, श्टिकविए, य स्टिकिन इनकी। के इन रागोवल्वा तो आइसोमेरीक इन रिवाव तो अभीड कार पैरेंड पैरेंड पैर अब जाएगा जैसे देखा जांपल में तो चार कारण का में लोग चार कारण का पैरेंट्चे में लिए अब हम इसको तीन का पैरेंट्चे इंक लिए तो हम ब्रांच किये इसमें थोड़ा और अगर ब्रांचिंग किया जाए तो कुछ ऐसा ब्रांचिंग हो सकता है ठीक है जो कि 3D की अब बहुत टाइप का हो गया तो यहां पर क्या है जैसे से ब्रांच कर रहे हैं जो स्टेट में चलता था उसका स्परिकल होने डगा जिसके पर के वज़े से उसका सर्फेस तो भड़ गया अब गोलिंग पांट भी क्या हो जाया घे जाये वालिंग पांट मीं जांतकु कि सा में हो जाग तो ए यह भी खिश्टी और चांट लॉर टीपी क्य डीटू लोवर सर्फेस कि अरिया तो अशेग हो ग्एक इसाजिए ब्र क कैसे कैसे चेंज होता है तो आपको शॉल्वेटिंग वारें बात कर लेते हैं एक यहाँ पर इसको हम लोग इसको नोट वानने तरले बच्चो तो हम एक नोट टू में और आपको कुछ बताना चाहेंगे बॉर्लिंग पॉइंट में ही तिरा उसको भी ज़र समझ लें आपको ठीके वो छोटा से काम समय में आदेरा आपको वानन पाइंट को ओर्डर नहीं काने के लिए पुछ लें बच्चो अरेंज विपी ओर्डर आपको लाइन मॉलिक्यूल्स ओफ कॉंपरेबल मास मास कॉंपरेबल हो हम जो भी आपका मॉल्कूल दे रहे हैं आपर उसता बॉलिंग पॉइंट आका ओर्डर निकालना बच्चो हम कुछ पर अलगला फंसन रूप देते हैं यहांपर को कि कि कहाई है और यह भी को सब्सक्राइब्स, और यह हमारा हाइड्रो फार्वन है कि पर तो की मुगा थे देखो बच्चों पॉलिक एसीद दूसरा अल्कोहल तिसरा इमीन ग्रूप चौथा अल्डी हाइड तो और यह आपका इत्फरग्रूप है और यह एलकेन है, तो इसमें ज़रा देखंए आप रूप एक कार्दलीग रूप दूसरे कार्द़ाइक रीकेसीड केसाद इस तरह से तरह Sun फिल्बन्न इन यदियों फिल्डन बनी के ने विज्ड़ाइक मॉल्कस दूबन Given जादा होगा क्योंकि इसके एक काफिलीक एसिड दूसरे काफिलीक एसिड के साथ एक ही समय पे दो-दो हाइडियल बना सकता है और जितना जाद हाइडियल बनाएगा उत्रहें इसका स्टेविलिटी होगा या उतना उसका बॉलिंग पॉइंट होगा चेक है यहां पर क्या हो जाएगा हम इसको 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 इती इती मतल इताई लेज हो एक प्लस मैनेस ही पॉर्णिग लग रहा है यहां पर हाइडेजिग पॉर्णिग फे इमिंग में देखिए एटी मतल इताई इमिन हे गूप यहां बाइनस यहां पर प्रफल्स यहां भें हादा बाइन्टीविटीफ ज्यादा होती है ज्वादा होता है तो इसमें कम नेगेटिव पोजिटिव चार्स है नीचे वाला बिक हैड़िजन बाणिंग हो गया हो गया जो कि एक हीडिजन लाओ पा रहा है इसलिए बाणिग पाइंट एसलिए तो कम होगा और यहां पर लगाराब को यह डाइपोल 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 डिरेक्शन कि ते बेंस मार्ध मार्ण को बांदात अब सब्सक्राइब हो फिलती हो फिला को डाइपोल ऐंट डाकोल इंट्रैक्शन और डाइपोल इंट्रेक्शन का जो बाल ऐस तेंथ होता है वो हैडरोगर फोर्स जो सबसे बिकेस्ट फोर्स होता है इसलिए हम लोग इसका वालिंग पाइंट ओर देते हैं हम लोग वालिंग पाइंट ओर्डर तो सबसे ज़्यादा का दो लिए किसी पुछाएगा A, B, C, D, E, F कर लें हम लोग आपसे पूछा जागा कि प्रोपेनोल का वालिंग पाइंट क्यों जादा है प्रोपेन से ताप बोलिएगा कि प्रोपेनोल जो होता है एक मॉल्कुल प्रोपेनोल दूसरे मॉल्कुल प्रोपेनोल के साथ हैडिजन बर्मिंग लगाता है जब कि प्रोपेन ऐसा नहीं कर पाता है, प्रोपेन इसा साथ में क्या लगता है? इसका इसाल में भेटावा फोर्स जोकि बिक फोर्स होता है इसलिए Прोपीनोर का बोलिंग पाइंट प्रोपेन से जाधा होता है इसका विदा मिश्यारा A,D,C,D,E,F इस तरह से हमारा बोजा बश्चो ठीक है एक लास्ट में आपको बताते हैं आप अब आप सॉलविटी में देख लीजिए आप सॉलविटी और फल्कोहल तो आपको बताते हैं बच्चो आर वो एच है यह हमारा क्या है हाइड्रोफोबिक है और यह मेरा क्या है हाइड्रोफिलिक है हाइड्रोफिलिक वो होता है बच्चो जो पानी के साथ इंडेप कर बाता है और हाइड्रोफोबिक जो होता है पानी को रिपेल करता है पानी से द तो कि देखी इसमें चो है अगर वाटर यहां होता यह माइनस यहां पलस होता और इसमें क्या लगता है है यह ओएज गुरूप पाने के साथ है यह नाम पढ़े के हैड्रोफिली और यह चोहना वाटर साथ इंट्रेक्ट नहीं कर पाएगा और यह हो जाएगा हाइड्रोफोविक निचे बढ़ेगा तो समझे कि सॉल्विटी घड़ेगा और वह बढ़ जाएगा अगर तो फिर सॉल्विटी बढ़ जाएगा तो सॉल्विटी केंतिन बातों के डिपेंड करता बच्चों सॉल्विटी और यह चोह होगा उतना ही जादा स्वाल्विटी होगा ठीक है तो यहां पर देंग बच्चों अपर आपको बताएं कि यह चो अलकाइल है इसमें जैसे से कार्बन बढ़ेगा हाइड्रोकार्बन भूता जागा ज्यादा कार्मां बढ़ेगा तो समझे हाइड्रोफोबिक देशे पठेगा और उसका सुल्विटी क्या होता घरते जाएगा है तो गश्यूंत वेज लिए अगर तो देखें बार बार इसार बार में क्या हो गार्वन पर रहा है इसलिए इसलिए विटी क्या होता जाएगा घंटा जाएगा अगर जाएगा तो समझे कि उतना ज्यादा स्वावूर हो पाएगा ठीक है इस तो पाने में स्वावूर हो पाता है लेकिन चुकि फिन्ट में छेचे कारवन है इसलिए उसकी स्वावर्टी इन सभी हाट्योकारवन अलकोहन से थोड़ा कम रहेगा अगर हम आशाम मेरी कलकॉहल के बारे बागता है तो सीस्टीरी सीस्टू इस टू सेच्टू ओएज आशाम मेरी कलकॉहल में क्या होता बच्चो जैसे जैसे हमारा जो है कि ब्रांच ही मोदा जाएगा इसका बढ़ता जाएगा अब और इसका सॉल्वीटी क्या होते जाएगा बढ़ते जाएगा इसका सब्सक्राइब कर दो सब्सक्राइब नियुक्त क्या हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा और नेक्स्ट क्लासिस में हम लोग क्या करेंगे कि हम लोग केमिकल रेक्शन और अलकोहल और साथ में फिनल भी देखेंगे बच्छों तब तक इतना इविजन कर लो और अपना नोट्स भी बना लो आप लो चेके बाई बच्छों